सर्दी आना मतलब बीमारी भी साथ लाना नौसम बदलते ही लोगों को सर्दी जो काम गुखार सबसे ज्यादा होता है और पकड़ता भी है तो आज हम आपको ऐसे ही कुछ ठिप्स के बारे में बताएंगे जिसे अपना करापें बीमारीयों से दूर रह सकते हैं बस जरूरत है आपके अपनाने की उल्टे हाथ से खाए सुनकर थोड़ा आजीव लग रहा है लेकिन ये सच है अगर आप राइट ठंटी भी हैं तब भी हम आपको कहेंगे कि आप उल्टे हाथ से ही खाए अब हम आपको बताते हैं कि हम ऐसा क्यूं कह रहे हैं दहसल जब भी आप किसी से मिलते हैं तो अपना सीधा हाथ के मिलाते हैं और जिसकी वजह से सामने वाले के जम्स भी आपके हाथ में आ गए माना आप हाथ धोकर ही खाते होंगे लेकिन कहते हैं ना प्रिकॉशन इस बेटर दैन क्योर जब अगर बचना हो बीमारी से तो उल्टे हाथ से खाये पेंगविंग की तरह छोटे छोटे कदम चलें जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना डॉक्टरों ने भी इस बात को माना है कि अगर आप पेंगविंग की तरह ही धीरे धीरे मतक मतक कर चलते हैं तो आप बीमारी से बच सकते हैं इसके पीछे का कारण ये है कि छोटे छोटे कदम चलने से हमारी बोडी बैलन्स मेंटेन कर पाती हैं इसी के साथ खाना डीजेस दुने में सहायक है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाई एवं शेयर जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो के साल अटाविए हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें